इस फिल्म की कहानी brandy नाम की एक लड़की पर आधारित है, जो अपनी हवस मिटाने के लिए अलग अलग तरीकों से घपाघप करने की एक लिस्ट बनाती है। अब brandy अपनी इस लिस्ट को पूरा कर पाती है या नहीं, ये हम आज की इस एक्सप्लेनेशन में देखने वाले हैं। हेलो दोस्तों, आज मैं जिस फिल्म को एक्सप्लेन करने वाला हूँ उस फिल्म का नाम है the to do list और ये फिल्म 2013 में रिलीज हुई थी। फिल्म की शुरुआत में हम brandy नाम की एक लड़की को देखते हैं जो अपने हाई स्कूल के फेयरवेल सेरेमनी में एक स्पीच दे रही होती है। brandy की स्पीच सुनकर वहाँ बैठे सभी स्टूडेंट पकने लगते हैं। तभी उनमें से एक लड़की brandy को सबके सामने बोलती है कि तुम तो एक वर्जिन हो, और ये बात सुनकर सभी लोग brandy पर हंसने लग जाते हैं। पर brandy इसका कोई भी जवाब नहीं देती और चुपचाप वहाँ से चली जाती है। सेरेमनी खत्म होने के बाद brandy अपने पेरेंट्स से जाकर मिलती है। वहाँ पर brandy की बहन amber भी होती है, जो अपने पेरेंट्स के सामने ही अपने बॉयफ्रेंड के साथ अंग से अंग लगाकर चिपक रही होती है। तभी वहाँ पर brandy का दोस्त cameron आता है और वो पहले तो brandy को उसकी लाजवाब स्पीच के लिए thank you बोलता है और इसके बाद वो उससे कुछ कहने ही वाला होता है कि तभी amber brandy को बोलती है कि शायद ये तुमसे प्यार करता है। इस पर brandy उसे बोलती है कि ऐसा कुछ भी नहीं है और हम सिर्फ दोस्त हैं। ये सुनकर cameron जो brandy को प्रपोज करने आया था, पर अब वो ऐसा नहीं करता क्योंकि उस बेचारे का चूतिया कर चुका था। तभी वहाँ पर brandy की दो बेस्ट फ्रेंड्स फियोना और विंडी आती हैं और brandy को अपने साथ ले जाती हैं। रास्ते में brandy अपनी एक To Do List निकालती है। उस लिस्ट में बहुत सारी ऐसी चीजें लिखी हुई होती हैं जो brandy इस साल अपने कॉलेज जाने से पहले करना चाहती थी। इसके बाद वो तीनों एक पार्टी में जाते हैं। पार्टी में brandy को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा होता, इसलिए वो अपने दोस्तों को वापस घर जाने के लिए बोलती है। brandy वहाँ से जाने ही लगती है कि तभी उसकी नजर रस्टी नाम के एक सस्ते रॉक स्टार पर पड़ती है जो वहाँ पर गिटार बजा रहा होता है। रस्टी की बॉडी देखकर brandy के तन बदन में आग लग जाती है और वो एक शराब की पूरी बोतल पी जाती है। अब brandy ने पहली बार शराब पी थी, इसलिए उसे बहुत ज्यादा चढ़ जाती है और वो नशे में सबके सामने काफी अजीब हरकतें करने लगती है। वहाँ पर cameron भी होता है और वो brandy को ये सब हरकतें करते हुए देखकर हैरान हो जाता है। इसके बाद brandy के फ्रेंड्स उसे आराम करवाने के लिए एक रूम में ले जाते हैं और वहाँ पर उसे एक बेड पर लिटा देते हैं। कुछ देर बाद वहाँ पर रस्टी भी आ जाता है और brandy को कोई दूसरी लड़की समझकर उसके साथ चुम्मा चाटी करना शुरू कर देता है। थोड़ी देर तक ये प्रोसेस चलने के बाद जब रस्टी लाइट्स ऑन करता है तो वो देखता है कि ये तो कोई और लड़की है और वो brandy को सॉरी बोलकर वहाँ से चला जाता है। अगले दिन इस सब के बारे में brandy अपने दोस्तों को बताती है कि कल रात उसने रस्टी को किस किया था। ये सुनकर विंडी बोलती है कि तू पागल हो गई है क्या, तूने रस्टी के साथ गपागप करने का मौका गवा दिया। विंडी बोलती है कि तुम्हें पता है कि रस्टी तो पुरुष ही नहीं है बल्कि महापुरुष है, और अगर मैं तुम्हारी जगह होती तो कब का उसके साथ पलंग तोड़ चुकी होती। तभी brandy भी डिसाइड करती है कि इन गर्मियों की छुट्टियों के खत्म होने से पहले वो रस्टी के साथ पलंग तोड़ संभोग करेगी। अगले दिन brandy एक वाटर पार्क में लाइफ गार्ड की जॉब के लिए जाती है। वहाँ पर वो फिर से रस्टी से मिलती है, जिसकी बॉडी देखकर वापस उसके तन बदन में आग लगना शुरू हो जाती है। इसके बाद brandy पूल के मैनेजर विली के पास जाती है, जो बंगाली बाबा का चूर्ण खाकर सोया हुआ होता है। फिर brandy उसे उठाती है और विली brandy को पूरा पूल अकेले साफ करने के लिए बोलता है। काम खत्म करने के बाद brandy घर पर आती है और अपनी मॉम से पूछती है कि आपने अपनी सील कब तोड़वाई थी। अब brandy की मॉम उसे कुछ बोले उससे पहले ही उसके डैड बोलते हैं कि अपनी शादी की पहली रात को। दोस्तों, ऐसी ओपन बातें बच्चे सिर्फ बाहर के देश में ही कर सकते हैं। अगर आपने यहाँ ऐसा करने की कोशिश करी तो आपका बाप आपके पिछवाड़े पर मार मार कर उसे लाल कर देगा। इसके बाद हम brandy के पेरेंट्स को उनके रूम में देखते हैं। यहाँ पर उसकी मॉम बोलती है कि हमें brandy से गपागप के बारे में खुलकर बात करनी चाहिए, पर उसके डैड उसे ऐसा करने से मना कर देते हैं और बोलते हैं कि पिछली बार जब तुमने amber से इस बारे में बात करी थी तो उसने पंद्रह साल की उम्र में ही अपनी वर्जिनिटी लूज करवा ली थी, दूसरी तरफ अंबर भी brandy को यही बात बता रही होती है कि उसने पंद्रह साल की उम्र में ही घपाघप कर लिया था। इसके साथ ही वो brandy को घपाघप करने का पूरा प्रोसेस भी बताती है और brandy उस इंपॉर्टेंट बात को अपनी डायरी में नोट कर लेती है। अब brandy की बढ़ती हुई हवस चरम सीमा पार कर चुकी थी और उसे किसी न किसी के साथ तो घपाघप करना ही था। इसलिए उसी रात brandy एक To Do List बनाती है जिसमें किस करने से लेकर घपाघप करने तक बहुत सारी ऐसी चीजें होती है जो वो हमेशा से करना चाहती थी। अगले दिन brandy अपनी लिस्ट अपने दोस्तों को दिखाती है। अब क्योंकि brandy एक बहुत पढ़ाकू लड़की थी तो उसकी ये लिस्ट देखकर उसके फ्रेंड्स को यकीन नहीं होता कि brandy ये सब भी कर सकती है। अगले दिन वाटर पार्क की ओपनिंग होती है और वहाँ पर बहुत सारे बच्चे भी आए होते हैं। इसी दौरान brandy भी रस्टी पर लाइन मारने का ट्राई करती है और तभी कुछ बच्चे आकर brandy को पानी में गिरा देते हैं। फिर brandy वहाँ से बाहर निकलती है तो तभी वहाँ पर विली आता है और वो भी brandy को पानी में गिरा देता है। फाइनली रस्टी उसे बाहर निकालता है, पर फिर वो भी उसे पानी में धक्का देकर वहाँ से चला जाता है। शाम को brandy विली के पास आती है जो पुल की सफाई कर रहा होता है। फिर brandy अपना बदला लेने के लिए विली को पानी में धक्का दे देती है। थोड़ी देर बाद brandy देखती है कि विली को तो तैरना ही नहीं आता, तो वो तुरंत पानी में कूदती है और विली को बाहर निकालती है। इसके बाद brandy विली को ब्लैकमेल करने लगती है और वो बोलती है कि मैं इसके बारे में वाटर पार्क डिपार्टमेंट वालों को सब कुछ बता दूंगी। इस पर विली उससे रिक्वेस्ट करता है कि प्लीज किसी को कुछ मत बताना और मैं तुम्हें कुछ पैसे भी दे दूंगा और इसके बदले तुम मुझे स्विमिंग भी सिखा सकती हो, जिस पर brandy मान जाती है। उसी रात brandy अपने लिस्ट के पहले टास्क को कंप्लीट करने का डिसाइड करती है, जो था फिंगर बैंग। इसके लिए वो अपने दोस्त cameron के घर पर जाती है और उसके पास जाकर उसे किस करना शुरू कर देती है। फिर brandy cameron को उसके मौत के कुएं में उंगली डालने के लिए बोलती है और cameron भी brandy के बोलने पर वैसा ही करता है और इसके साथ ही उसका पहला टास्क कंप्लीट हो जाता है। अगले दिन brandy पूल पर अपने फ्रेंड्स के साथ बैठी होती है और तभी वो डिसाइड करती है कि आज रात को वो अपनी लिस्ट का दूसरा टास्क कंप्लीट करेगी जिसका नाम है हस्तमैथुन। अब रात को brandy रस्टी को इमेजिन करती हुई अपने मौत के कुएं में हाथ डालकर अपना दूसरा टास्क भी कंप्लीट कर लेती है। brandy चरम सुख का आनंद लेने ही वाली होती है कि तभी वहाँ पर उसकी बहन amber आती है और बोलती है कि तुम्हारे लिए cameron का फोन आया है। फिर cameron उसे अपने साथ डेट पर चलने के लिए पूछता है, जिस पर brandy उसे हाँ बोल देती है क्योंकि brandy को अपनी लिस्ट के बाकी टास्क भी कंप्लीट करने थे। इसके बाद वो दोनों मूवी देखने के लिए थिएटर में जाते हैं। मूवी देखते वक्त brandy को अपने लिस्ट का अगला टास्क याद आता है और वो cameron की पैंट में हाथ डालकर उसके छोटे पप्पू को हिलाना शुरू कर देती है। इससे cameron को काफी मजा आता है और इसी के साथ brandy का ये टास्क भी कंप्लीट हो जाता है। अगले दिन हम brandy को देखते हैं जो रस्टी का ध्यान अपनी तरफ खींचने के लिए छोटे कपड़े पहनकर पूल पर आती है। तभी वाटर स्लाइड से नीचे उतरते वक्त brandy की ब्रा खुलकर पानी में गिर जाती है। brandy को इस बात का पता नहीं होता और वो ऐसे ही पानी से बाहर आ जाती है, जिससे सभी लोग उसके संतरों को देख लेते हैं। जब brandy को इस बात का पता चलता है तो वो अपनी ब्रा लेने के लिए वापस पानी में चली जाती है। वहीं पूल के अंदर कुछ बच्चे brandy की ब्रा के साथ खेलना शुरू कर देते हैं और अब brandy इन सबसे परेशान होकर बिना ब्रा के ही बाहर आ जाती है। इसके बाद brandy विली को स्विमिंग सिखा रही होती है और तभी वहाँ पर brandy की बहन amber उसको लेने के लिए आती है। फिर amber को देखकर विली उसके साथ फ्लर्ट करने की कोशिश करता है, पर amber उसको इग्नोर कर देती है। अगले सीन में हम रस्टी को उसके दोस्त brandy से बात करते हुए देखते हैं और दूसरी तरफ brandy भी अपने दोस्तों से बात कर रही होती है। brandy सोचती है कि शायद रस्टी उसके बारे में बात कर रहा है, इसलिए वो एक बच्चे को उसकी बातें सुनने के लिए उसके पास भेजती है। वहीं दूसरी तरफ रस्टी को भी ऐसा ही लगता है और वो भी एक बच्चे को brandy की बातें सुनने के लिए उसके पास भेजता है, लेकिन दोनों बच्चे उनकी बातें गलत सुन लेते हैं और उन दोनों को भी गलत बताते हैं। अब जिस बच्चे को brandy ने भेजा था वो brandy को आकर बताता है कि रस्टी इस वीकेंड को पब में म्यूजिक बजाने वाला है और जिस बच्चे को रस्टी ने भेजा था वो उससे बताता है कि अगर तुम पाइनएप्पल जूस पियोगे तो brandy तुम्हारा गन्ना चूसेगी। ये सुनकर रस्टी खुश हो जाता है और वो दो ग्लास पाइनएप्पल जूस के मंगवा लेता है। थोड़ी देर बाद cameron brandy के पास आता है और उसे अपने साथ डेट पर चलने के लिए पूछता है। brandy भी उसे हाँ बोल देती है और यहाँ हम व्यूअर्स को पता चलता है कि साला cameron अब brandy से हाथ गाड़ी नहीं, बल्कि घोड़ा गाड़ी चलवाना चाहता है। इसके बाद हम brandy को उसके दोस्तों के साथ देखते हैं, जो पब में रस्टी का इंतज़ार कर रही होती है। पर बहुत देर तक इंतज़ार करने के बाद भी रस्टी वहाँ पर नहीं आता, क्योंकि उस दिन बच्चे ने उसे गलत इन्फॉर्मेशन दी थी। इसके बाद वो तीनों एंजॉय करने के लिए पब में आए कुछ बैंड मेंबर्स को अपने साथ वाटर पार्क ले जाती है और फिर वहाँ पर brandy उनमें से एक बैंड मेंबर का गन्ना चूसना शुरू कर देती है। थोड़ी देर बाद विली भी उनकी आवाज़ सुनकर वहाँ पर आ जाता है और उन सभी लोगों को बहुत डांटता है। इसके बाद हम cameron को देखते हैं, जो brandy को लेने के लिए उसके घर पर आता है। brandy घर पर नहीं होती, इसलिए cameron उसका वेट करने के लिए उसके कमरे में चला जाता है। वेट करते वक्त cameron को brandy की घपाघप वाली लिस्ट मिलती है और तब उसे brandy के सारे कारनामों का पता चलता है। थोड़ी देर बाद brandy जब घर पर आती है तो cameron उसे बहुत ही गुस्से में बात करता है और वहाँ से चला जाता है। अगले दिन brandy अपने दोस्तों को ये बात बताती है और बोलती है कि मुझे ब्रैंडन के लिए बहुत बुरा लग रहा है। इस पर brandy के फ्रेंड्स उसे बोलते हैं कि तुम cameron को छोड़ दो और जो लिस्ट तुमने शुरू की है उसे खत्म करो। दूसरी तरफ़ cameron भी ये बात अपने फ्रेंड डफी को बताता है। डफी ये बात सुनकर सीधा brandy के पास जाता है और उसे समझाने लगता है। तभी brandy डफी के गले में लव बाइट देखती है और उससे पूछती है कि ये कहाँ से आया। इस पर डफी उसे बोलता है कि मैं ये चीज़ बता नहीं सकता, पर तुमको करके दिखा सकता हूँ। फिर brandy भी इसके लिए मान जाती है और फिर वो दोनों वहाँ पर ऊपर ऊपर से ही एक दूसरे को रगड़ने लगते हैं। अगले दिन डफी brandy की To Do List के बारे में डेरिक को बताता है और ये सुनकर डेरिक की भी घपाघप करने की इच्छा होने लगती है। इसलिए फिर वो brandy के पास जाता है और उसे अपने घर पर इन्वाइट करता है। रात को जब brandy उसके घर पर आती है तो वहाँ पर डेरिक भी brandy के साथ घपाघप करके चरम सुख को प्राप्त कर लेता है। अब brandy को cameron के बारे में सोचकर बहुत बुरा लग रहा होता है, इसलिए वो cameron से बात करने के लिए उसे फ़ोन करती है, पर cameron उसका फ़ोन नहीं उठाता। थोड़ी देर बाद brandy के दोस्त उसके घर पर मूवी देखने के लिए आती हैं, पर तभी वेंडी की नज़र brandy की लिस्ट पर पड़ती है और वो उसमें देखती है कि brandy ने डफी के साथ भी घपाघप किया है। अब वेंडी डफी को बहुत पसंद करती थी और उसे brandy का उसके साथ घपाघप करना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा, इसलिए वो brandy से गुस्सा हो जाती है और वहाँ से चली जाती है। अगले दिन हम वाटर पार्क का सीन देखते हैं, जिसे दूसरे वाटर पार्क वालों ने खराब कर दिया था। अब इसका बदला लेने के लिए रात को brandy, रस्टी और बाकी सभी लोग दूसरे के वाटर पार्क में जाते हैं और उसे भी गंदा कर देते हैं। इस दौरान brandy और रस्टी भी एक दूसरे के करीब आ जाते हैं और एक दूसरे को किस भी करते हैं। अगले दिन वाटर पार्क का ओनर अपने पार्क की ऐसी हालत को देखकर बहुत गुस्सा होता है और तभी वहाँ पर उसे brandy की ब्रा भी मिलती है, जिस पर brandy का नाम लिखा हुआ था। इसलिए वो सीधा विली के पास जाता है और उसको बोलता है कि अगर तुमने brandy को अभी काम से नहीं निकाला तो तुम्हारी जॉब चली जाएगी। अब विली के पास और कोई रास्ता नहीं था, इसलिए वो ना चाहते हुए भी brandy को काम से निकाल देता है। घर आने के बाद brandy का अपने मौत के कुएँ में उंगली करने का मन होता है, पर तभी वहाँ पर उसकी माँ आ जाती है और उसे क्रीम देकर बोलती है कि इसे अपने प्राइवेट पार्ट में लगा लेना, इससे तुमको दर्द नहीं होगा। इसके बाद brandy रस्टी को फ़ोन करती है और उसे अपने साथ डेट पर चलने के लिए पूछती है। रस्टी वे सुनकर बहुत खुश हो जाता है और वो उसे हाँ बोल देता है। रात को amber brandy को रस्टी के साथ सुहागरात मनाने के लिए अच्छे से तैयार करती है और वो उसे जाने से पहले घपाघप करने की टिप्स भी देती है। फिर brandy रस्टी के साथ डेट पर मिलती है और वो दोनों रस्टी के कार में ही घपाघप करना शुरू कर देते हैं। घपाघप का प्रोसेस चलते हुए कुछ मिनट ही हुए होते हैं, पर तभी रस्टी का रॉकेट उड़ने से पहले ही बुझ जाता है। इस पर brandy सोचने लगती है कि साला मैंने जिसको रॉकेट बम समझा था, वो तो फुसकी बम निकला। अब brandy इससे बिल्कुल भी खुश नहीं थी और तभी उसे दूसरी कार में उसके डैड दिखते हैं, जो उसकी मम्मी के साथ ईट से ईट बजा रहे थे।
brandy उनको देखकर घबरा जाती है और रस्टी को जल्दी घर चलने के लिए बोलती है। दूसरी तरफ़ घर पर हम amber को देखते हैं, जो विली के साथ घपाघप कर रही होती है। पर तभी वहाँ पर amber के पेरेंट्स आ जाते हैं और उन दोनों को घपाघप करते हुए पकड़ लेते हैं। इस पर amber की मॉम उसे बोलती है कि तुम ये सब जल्दी खत्म करो और इस लड़के को यहाँ से बाहर भेजो। फिर हम brandy को देखते हैं, जो अपनी दोस्त विंडी और फियोना के घर पर जाती है और उनसे माफ़ी मांगती है। वो दोनों भी brandy को माफ़ कर देती हैं और इसके बाद वो सब फिर से बेस्ट फ्रेंड बन जाते हैं। अब कुछ महीने बीत जाते हैं और हम brandy को एक यूनिवर्सिटी में देखते हैं। यहाँ पर brandy cameron से मिलती है और वो दोनों एक दूसरे को सॉरी बोलते हैं। फिर वो दोनों brandy के रूम में जाते हैं और वहाँ पर दबा के संभोग करते हैं। अब brandy के To Do List के सारे टास्क कंप्लीट हो चुके थे और कुछ इसी तरह से ये फ़िल्म यहीं खत्म हो जाती है।